आज हम टेंथ आईसीसी का लीनियर इनइक्वेशन, जो कि चैप्टर नंबर फोर्थ है, अलजेब्रा का फर्स्ट चैप्टर है, उसका पार्ट थ्री बनाने जा रहे हैं। इससे पहले हमने दो वीडियो बना चुके हैं। पहले वीडियो में हमने पूरा थ्योरी पार्ट कवर किया था, दूसरे वीडियो में हमने एक्सरसाइज 4.1 का पहला पार्ट बनाया था, जिसमें वन से लेके फोर क्वेश्चन तक हमने कवर किए थे। क्लियर? सो इसमें एक ही पैटर्न रहेगा, थ्योरी ज़्यादा नहीं है, लेकिन आपको उसको ठीक से समझना पड़ेगा। तो हम आज क्वेश्चन फाइव से लेकर स्टार्ट करेंगे और ये एक्सरसाइज को आज ख़त्म कर देंगे। क्लियर? और फिर आगे चल के एक्सरसाइज 4.2 की तरफ चलेंगे, जो कि इंपॉर्टेंट पोर्शन होगा। ये दोनों मिला के थ्री मार्क्स के लिए क्वेश्चन बनेंगे इसमें। अब कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहेंगे उसके बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे, पहले तो हम सारे क्वेश्चंस को समझ लेते हैं और उससे चलेंगे। ये बुक सेलेना का बुक से हम सिलेबस ले रहे हैं, तो सेलेना के बुक से चल रहे हैं हम आगे। तो आप दूसरे बुक्स को रेफर कर रहे होंगे तो भी चलेगा, आप कॉन्सेप्ट की तरफ ध्यान दो बस, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो क्वेश्चन नंबर फाइव देखो। सो क्वेश्चन नंबर फाइव में हमें बोला गया है सॉल्व द इनइक्वेशन, और हमें इनइक्वेशन दिया है three minus two x is greater than और is equal to x minus twelve given that x belongs to natural number, बराबर है। तो इसका मतलब पहले समझ लो, हमें इसमें से एक्स की वैल्यू फाइंड करनी पड़ेगी और उसका सॉल्व करना है, मतलब क्या एक्स की वैल्यू फाइंड करना है, और हमें सोल्यूशन सेट भी लिखना पड़ेगा उसका। और जो सोल्यूशन सेट होगा वो x belongs to natural number का मतलब क्या, जो भी एक्स की वैल्यू आएगी वो नेचुरल नंबर होनी चाहिए। क्लियर? इससे पहले हमने इंटीजर, होल नंबर इसके बारे में पढ़ा, अब नेचुरल नंबर के बारे में पढ़ेंगे। तो बस बहुत सिंपल है, आप क्या करो, इसको सिंप्लीफाई करो। तो देखो ये क्या है, three minus two x is greater than और is equal to x minus twelve, बराबर है। तो ये एक्स माइनस ट्वेल्व हो गया। अब सिर्फ आपको एक्स की वैल्यू ढूंढनी है, तो हम क्या करेंगे, ये जो एक्स है, आप रूल ध्यान में रखना, जब रिवर्स कब होता है साइन, उसके लिए तीन रूल थे। मतलब ये जो इनइक्वालिटी का साइन है वो, वो कब रिवर्स होगा, मतलब चेंज कब हो जाएगा। तो रूल नंबर वन था जब हम माइनस नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे, क्लियर, जब हम माइनस नंबर से डिवाइड करेंगे, और जब हम रेसिप्रोकल लेंगे। इन तीन केसेस में सिर्फ ये पोलैरिटी चेंज हो जाता है, बाकी सारी केसेस में ये एज इट इज़ रहता है। तो बस आपको ये तीन ही केस ध्यान में रखनी है, बाकी कुछ भी ध्यान में नहीं रखना है। अगर माइनस नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो चेंज होगा, माइनस नंबर से डिवाइड करेंगे तो चेंज होगा, और रेसिप्रोकल करेंगे तो ही चेंज होगा, बस। बाकी सारी केसेस में हमारा नॉर्मल लीनियर इक्वेशन जो होता है उस तरह से हम उसको सॉल्व करेंगे। तो बस इतना आपको ध्यान में रखना है। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन को। ये क्वेश्चन था three minus two x is greater than और is equal to x minus twelve.
तो बस हमें एक्स की वैल्यू ढूंढनी है। तो हम क्या करेंगे, ये सारे एक्स को एक तरफ ला देंगे और सारे नंबर्स को एक तरफ। तो हम जब भी एक्स को एक तरफ लाने का ट्राई करते हैं तो जिस तरफ एक्स पॉजिटिव रहेगा उस तरफ उसको रहने दो। मतलब अगर ये माइनस टू एक्स है उस तरफ चले जाएंगे तो पॉजिटिव हो जाएंगे, तो उस, उस तरफ कन्वर्ट करना उसको ज़्यादा बेटर रहेगा। और फिर हम क्या करते हैं, देखो ये थ्री, ये टू एक्स को उस तरफ शिफ्ट कर देते हैं तो ये बन जाएगा three is greater than is equal to x plus ये टू वाई टू एक्स और ये माइनस ट्वेल्व यहाँ पे बचे। क्लियर? तो चलो इसको आगे सॉल्व करो। ये हो जाएगा यहाँ पे फोर एक्स, तो यहाँ पे ये ट्वेल्व जो है ये नंबर यहाँ पे नहीं होना चाहिए, उसको हम इस तरफ शिफ्ट कर देंगे। तो नंबर को अगर इस तरफ शिफ्ट, शिफ्ट कर दिया जाए तो ये माइनस का क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो यहाँ पे बचा ये three plus twelve is greater than और इज इक्वल टू ये एक्स प्लस टू एक्स का आंसर हो जाएगा थ्री एक्स, बराबर है। अब ये ट्वेल्व प्लस थ्री का आंसर हो जाएगा fifteen is greater than और is equal to three x. तो हमें क्या चाहिए, एक्स की वैल्यू चाहिए, तो ये थ्री इस तरफ डिवाइड होगा। अभी हमने देखा अगर माइनस नंबर डिवाइड होता था तो साइन चेंज होता था। अगर माइनस नंबर हम माइनस से डिवाइड करें क्या, यहाँ पे माइनस थ्री है क्या, ये, ये माइनस थ्री नहीं है, ये सिर्फ थ्री है, तो सिर्फ प्लस थ्री से डिवाइड होगा तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर माइनस थ्री से होता था तो डिवाइड, डिवाइड होता था तो दिक्कत थी। तो यहाँ पे बस बहुत सिंपल हो जाएगा, ये फिफ्टीन डिवाइडेड बाई थ्री हो जाएगा और ये ग्रेटर देन और इक्वल टू एक्स हो जाएगा। तो इसका आंसर आएगा थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, सो फाइव आंसर मिलेगा फाइव is greater than और इज इक्वल टू एक्स। तो ये सबसे लास्ट में मिला हमें, जो कि यहाँ पे मिल रहा है। देखो x is less than और इज इक्वल टू फाइव, मतलब क्या, five is greater than और इज इक्वल टू एक्स। तो देखो सॉल्यूशन सेट कैसे लिखेंगे। सॉल्यूशन सेट लिखने के लिए हमें कंडीशन देके रखी है कि एक्स कैसा होना चाहिए, नॉर्म मतलब नेचुरल नंबर होना चाहिए। एक्स कैसा होना चाहिए, नेचुरल नंबर होना चाहिए। अगर नेचुरल नंबर के बारे में हमने पहले भी पढ़ चुके हैं पहले वीडियो में, नेचुरल नंबर हम किनको बोलेंगे, जो one two three four five से स्टार्ट होगा पॉजिटिव की तरफ, नेगेटिव नहीं आएंगे, जीरो भी नहीं आएगा। तो हमें इसका मतलब समझना चाहिए, एक्स की वैल्यू कैसी होगी, जो फाइव से छोटी होगी और फाइव इतनी भी हो सकती है। इसका मतलब समझो, x is less than और इज इक्वल टू फाइव, मतलब एक्स फाइव से छोटा होगा, नहीं तो उसके इतना होगा, और वो तो नेचुरल नंबर होना चाहिए। तो नेचुरल तो स्टार्ट होने वाले वन से, तो यहाँ पे वन टू थ्री फोर और फाइव बस इतने ही आएंगे, क्योंकि इतने ही नंबर है जो कि वन से स्टार्ट होते हैं और फाइव से छोटे हैं, नहीं तो फाइव तो भी है। तो ये कंडीशन को सेटिस्फाई करने वाला नेचुरल नंबर का इतना ही कंसेप्ट आएगा, फाइव से छोटे वाले नेचुरल नंबर इतने ही होते हैं। सो नेचुरल नंबर स्टार्ट हो गया वन से, one two three four five, clear. Five equal to है इसलिए फाइव भी आएगा, अगर इक्वल टू नहीं होता था तो फाइव भी नहीं आता था, फोर तक ही आते थे सर। बस इस तरह से हमें रिप्लेसमेंट सेट, सॉल्यूशन सेट इस तरह से लिखने पड़ते हैं, फिर बाद में नंबर लाइन पे ड्रॉ भी करने पड़ते हैं। तो ये फर्स्ट स्टेप है, आपको सॉल्यूशन सेट बात बनाने, बनाना आना चाहिए, और फिर अगले स्टेप में, अगले एक्सरसाइज में हम उसको नंबर लाइन पे ड्रॉ करना पड़ेंगे। तो क्लियर, तो इस पर ज़्यादा फोकस करो क्योंकि ये फर्स्ट स्टेप है। क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ देखो, if twenty five minus four x is less than और is equal to sixteen, find.
तो हमें वैल्यूज निकालनी है उसकी। The smallest value of x when x is a real number and the smallest value of x when x is integer. तो पहले इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे ना पड़ेगा। तो पहले इसको सिंप्लीफाई कैसे करेंगे, तो हम ये क्वेश्चन लिख लेते हैं यहाँ पे twenty five minus four x is less than, मतलब यहाँ पे देखो four x is less than और इज इक्वल टू सिक्सटीन, बराबर है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, पहले एक्स की वैल्यू को ढूंढना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, ये ट्वेंटी फाइव को इस तरफ पहले शिफ्ट कर देते हैं, तो ये बनेगा minus four x as it is जो कि लेफ्ट में बचा, और ये लेस देन और is equal to sixteen minus twenty five, ये प्लस ट्वेंटी फाइव इस तरफ का प्लस ट्वेंटी फाइव इस तरफ माइनस ट्वेंटी फाइव बनेगा, तो ये माइनस ट्वेंटी फाइव हो गया। सो यहाँ पे minus four x, clear, minus four x, और इसका सॉल्यूशन लाया जाए तो ये सिक्सटीन माइनस ट्वेंटी फाइव, तो कितना हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे बचेंगे minus nine. Sixteen minus twenty five करें तो ट्वेंटी फाइव में से सिक्सटीन गए तो नाइन, और ये बड़े नंबर का साइन मतलब क्या, माइनस। तो अब यहाँ पे देखो ये पोलैरिटी मतलब ये जो है वो चेंज होने वाला है। क्यों चेंज होने वाला है, मैंने अभी आपको रूल क्या बताए थे चेंज होने के लिए, किसी भी माइनस नंबर से मल्टीप्लाई करना, किसी भी माइ-, किसी भी माइनस नंबर से डिवाइड करना और उनको रेसिप्रोकल करना, तब जाके ये चेंज हो जाता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारी वो प्रोसीजर होगी, कौन सी, देखो हमें सिर्फ एक्स चाहिए, बराबर है। तो हम क्या करेंगे, ये माइनस फोर जो है ये एक्स को चिपक के आता है, मतलब मल्टीप्लाइड होता है, तो इधर जाते टाइम वो क्या हो जाता है, डिवाइड। तो हम क्या लिखेंगे इसको, एक्स इज इक्वल टू ये minus nine divided by minus four लिखना है हमें। अब यहाँ पे इक्वल टू नहीं होता है एक्चुअल में, मतलब माइनस नाइन यहाँ पे लिखेंगे, और एक मिनट हाँ, फिर से लिख लेते हैं। तो x is less than और is equal to minus nine upon minus four, तो ये इनकरेक्ट हो गया। क्यों? क्योंकि हमारा रूल क्या बोलता था, जब भी कोई माइनस नंबर डिवाइड में जाएगा तब जाके ये जो साइन होता है इनइक्वालिटी का ये चेंज हो जाता है, मतलब ये उल्टा हो जाता है। तो यहाँ पे जो साइन है ये लेस देन और इज इक्वल टू ना होके क्या होना चाहिए, क्या होना चाहिए वो साइन, जब माइनस नंबर डिवाइड हुआ तो ये माइनस नंबर था ना इसलिए डिवाइड हुआ, तो ये लेस देन ना होके ग्रेटर देन बन जाता है, समझ गए। तो ये सिर्फ आपको ध्यान में रखना है पूरे प्रोसीजर में। तो ये माइनस माइनस तो कैंसिल हो जाएगा, तो हमें मिला x is greater than और is equal to nine by four. इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करो, तो इसको सिंप्लीफाई करने के बाद हमें आंसर मिलेगा टू पॉइंट टू फाइव, बराबर है। तो हमें आंसर मिला x is greater than और is equal to two point five, clear, two point two five. यहाँ तक आ गए ठीक से, सिर्फ इस स्टेप को ठीक से ध्यान में रखना, ये माइनस फोर जब मल्टीप्लाई होता है तब ये साइन चेंज हो जाता है, क्लियर। सो हमें मिला x ऐसे होना चाहिए कि जो 2.25 से ग्रेटर नहीं तो उसके इतना होना तो भी चलेगा। तो देखो ध्यान में रखना ये x is greater than और is equal to two point two five. तो चलो हम रफ करते हैं इसको, अब आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो इन्होंने बोला है the smallest value of x when x is a real number, मतलब x अगर रियल नंबर होगा तो उसकी सबसे छोटी वैल्यू क्या होगी। तो हमने अभी क्या देखा, x is greater than और is equal to two point two five, बराबर है। तो सबसे छोटी वाली वैल्यू, अब रियल नंबर में तो पॉइंट भी चलते हैं, तो x की सबसे छोटी वाली वैल्यू क्या होगी, इसका मतलब क्या है, x इस वैल्यू से बड़ा होना चाहिए या इक्वल टू होना चाहिए। तो मतलब ये 2.25 तो आएगा और उससे बड़े वैल्यू आएंगी, तो सबसे छोटी वैल्यू किसकी आएगी, 2.25 की आएगी। तो अगर रियल नंबर की हम बात करें, रियल नंबर, तो रियल नंबर में डेसिमल भी चलते हैं, तो सबसे छोटी वैल्यू होगी वो 2.25 होगी, बराबर है। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर होगा 2.25, जो सबसे स्मॉलेस्ट वैल्यू, वैल्यू होनी चाहिए। अगर हम रियल नम-, रियल नंबर के आगे ये इंटीजर की बात करते हैं, तो हमने अभी कंडीशन देखी x जो होगा वो ग्रेटर देन होगा 2.25 से, बराबर है। तो 2.25 इतना हो सकता है, नहीं तो उससे बड़ा होता है, क्लियर। अब इंटीजर की अगर बात करें तो ये पॉइंट नंबर तो चलने नहीं वाले इंटीजर में, बराबर है। तो 2.25 से बड़ा वाला पहला इंटीजर क्या आएगा, 3। तो इससे बड़ा वाला पहला इंटीजर क्या आएगा, अगर नंबर लाइन पे निकालेंगे तो यहाँ पे 0, यहाँ पे 1, यहाँ पे 2 और ये 2.25 ऐसे बीच में आएगा यहाँ पे, और इसके आगे वाला कौन आएगा, 3। तो 2.25 से बड़ा होना चाहिए, तो मतलब सबसे पहला वाला इंटीजर मिलता है उसको 3। तो इंटीजर की अगर बात करें तो ये होगा 3, फिर 4, फिर 5, फिर 6, फिर 7, इस तरह से ये सॉल्यूशन सेट मिलेगा इसका, क्योंकि हम सिर्फ इंटीजर लिख रहे हैं, हमें डेसिमल अलाउड नहीं है। तो सबसे पहला वाला इंटीजर जो मिलता है वो 3 मिलता है, जो कि सबसे छोटा वाला इंटीजर भी होगा, एक्स की वैल्यू सबसे छोटी वाली फिर 3 ही होगी। तो हमें ये भी आंसर मिला कि the smallest value of x when x is an integer, तो क्या होनी चाहिए, 3 होनी चाहिए। समझ गए। जब भी हम इंटीजर की बात करते हैं तो सबसे छोटा वाला इंटीजर लेना है, रियल नंबर की बात करते हैं तो रैशनल, डेसिमल सब कुछ चलेगा। नेचुरल नंबर बोलेंगे तो नेचुरल के बारे में सोचेंगे, होल नंबर बोलेंगे तो होल के बारे में सोचेंगे। तो इस तरह से हमें जो कंडीशन दी गई है उस पर सोचना पड़ता है कि ये क्या पूछ रहा है, क्लियर। अगर वो जो पूछ रहा है उसको उस हिसाब से आंसर नहीं मिला तो वो करेक्ट, इनकरेक्ट हो जाएगा। फिर क्वेश्चन नंबर 7 देखो, if the replacement set is the set of a real numbers solve. तो इस, इसको हमें सॉल्व करके उनको रियल नंबर्स के फॉर्म में लिखना है। अब हमने कौन-कौन से फॉर्म देखे, देखो हमने सबसे पहले थे, अ, देखे थे होल नंबर, फिर इंटीजर देखे, फिर अभी जो हमने देखे वो नेचुरल नंबर्स के देखे। अब हम देखेंगे रियल नंबर्स के। सॉल्यूशन सेट तो वही रहेगा, वही प्रोसीजर रहेगा, सिर्फ जो हमें सॉल्यूशन सेट लास्ट में लिखना पड़ता है वो अभी रियल नंबर होना चाहिए। अब रियल नंबर तो कितने भी हो सकते हैं, मतलब अगर मैं बोलूँ कि अगर 2 और 3 के बीच में मुझे रियल नंबर निकाल के दिखाओ तो इन्फानाइट रियल नंबर आएंगे, क्लियर। तो इसका मतलब 2.21, 2.221, 2.222221, ऐसे कितने भी हो सकते हैं, मतलब कितने भी नंबर्स आएंगे इन दो नंबर्स के बीच में। तो हम बोल सकते हैं कि कोई भी दो नंबर अगर होंगे, कोई भी हो, उनके बीच में इनफाइनाइट रियल नंबर आते हैं, तो हमें उसको एक सॉल्यूशन सेट में ऐसे लिखना मतलब करली ब्रैकेट में पॉसिबल नहीं है, तो उनको वर्ड्स में लिखना पड़ता है। जब भी रियल नंबर आएगा तो सॉल्यूशन सेट कभी भी वर्ड्स में ही बनेगा। क्लियर? बाकी के लिए वर्ड्स में नहीं बनेगा क्योंकि बाकी के लिए कंडीशन वो, वो लिमिटेड है, वो इनफाइनाइट नंबर्स होते हैं, लेकिन रियल नंबर तो इनफाइनाइट है। क्लियर? वो फाइनाइट होते हैं, बाकी के ये इनफाइनाइट होते हैं, तो इसलिए इनको वर्ड्स में ही लिखा जाता है, बाकी को हम ब्रैकेट में लिख सकते हैं, मतलब ऐसे मैथमेटिकल भाषा में। तो इसके लिए जो फॉर्मेट है उसके लिए, उसके बारे में हम सोचेंगे। तो यहाँ पे मैं एक क्वेश्चन लेता हूँ जो कि ये फर्स्ट क्वेश्चन है। देखो, minus four x is greater than और is equal to minus sixteen, बराबर है। तो हमें एक्स की वैल्यू निकालनी पड़ेगी पहले सॉल्यूशन सेट निकालने के लिए। तो एक्स की वैल्यू कैसे निकालेंगे, हमें ये माइनस फोर को इस तरफ डिवाइड करना पड़ेगा। तो चलो ये रूल आ गया फिर से पोलैरिटी रिवर्स का। तो जब भी माइनस नंबर डिवाइड होगा तो ये साइन चेंज हो जाना चाहिए, जो कि चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे बचेगा एक्स, और जो ये साइन है ये चेंज हो गया, ये ग्रेट लेस देन का मतलब greater than is equal to का less than is equal to बन गया, और फिर आंसर मिलेगा ये माइनस सिक्सटीन डिवाइडेड बाई ये माइनस फोर। क्लियर? तो ये क्यों चेंज हुआ इसका मतलब अभी समझ गया होगा आपको, इससे पहले हमने बहुत बार देख चुके हैं। तो ये फोर फोर कैंसिल, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, तो हमें आंसर मिला x is less than और is equal to four. Clear? इस तरह से ये रहेगा। तो x is less than और is equal to four है, तो हमें x की ऐसी वैल्यू होगी कि जो फोर से छोटी होगी। अब ये बोल रहा है रियल नंबर, अब, अब फोर से स्मॉलेस्ट, फोर से स्मॉल नंबर, ऐसे बहुत से रियल नंबर आते हैं। मतलब आप दो नंबर्स के बीच में इन्फानाइट होते हैं तो इसमें भी इन्फानाइट नंबर रहेंगे। तो इसका सॉल्यूशन सेट कैसे लिखा जाता है, तो इसकी तरफ ध्यान दो थोड़ा सा। तो इसका सॉल्यूशन सेट लिखने के लिए आपको इसको समझना पड़ेगा। तो ये इस सेंटेंस को ठीक से समझो, ये सेंटेंस का बहुत बड़ा मतलब है इसका। तो सॉल्यूशन सेट ऐसे डायरेक्ट नहीं लिखेगा आएगा, रियल नंबर जब भी आएंगे तो तब आपको क्या करना पड़ेगा, ऐसे करली ब्रैकेट में ये x that is x, clear, a लिखना कंपलसरी है, x that is x belongs to real number. हम किसकी बात कर रहे हैं, एक्स किसको बिलोंग्स करेगा, रियल नंबर को बिलोंग्स करेगा, इस तरह से, बराबर है, x belongs to real number and कैसा रियल नंबर, जो x is less than is equal to four होना चाहिए, जो कि हमने कंडीशन निकाली वो यहाँ पे लिख दो, बस बहुत सिंपल है। एक्स डबल डॉट इसका मतलब होता है x that is x belongs to real number and x की जो भी आपने कंडीशन निकाली होगी वो यहाँ पे लिख दो, उसका वो सोल्यूशन सेट अपने आप बन जाता है। ये करली ब्रैकेट कंप्लीट। तो इसको बोलते हैं सोल्यूशन सेट बनाना रियल नंबर्स के लिए। बाकी के नंबर्स के लिए तो हम दिमाग लगा के निकालेंगे, लेकिन यहाँ पे बहुत ईजी स्टेप है इसका। ये रियल नंबर बना दो, इस फॉर्मेट में इसको लिखो एक्स दो, दो डॉट और फिर x belongs to real number and जो भी कंडीशन आपकी आएगी वो यहाँ पे लिख दो, बस बहुत सिंपल है।
तो सिर्फ आपको सॉल्व करना होता है इसको ठीक से, बस उतना ही है। अब यहाँ पे देखो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसको कैसे करना है। देखो ये अगर हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो हमें क्या मिलेगा, देखो x plus three upon eight is less than x minus three upon five. तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, ये फाइव को इस तरफ शिफ्ट कर लेंगे, ये एट को इस तरफ शिफ्ट शिफ्ट कर लेंगे। इसको ब्रैकेट दे दो फिलहाल के लिए। तो लीनियर इक्वेशन सॉल्व करने का यही तरीका है, हम ये फाइव को इस तरफ और ये एट को इस तरफ शिफ्ट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा सोल्यूशन। तो देखो सॉल्यूशन ये मिलता है कि ये मिलेगा यहाँ पे फाइव और ये इस तरफ आएगा तो ये बनेगा एक्स प्लस थ्री और ये लेस देन रहा उस वैसे के वैसा, क्योंकि हम कोई माइनस नंबर से मल्टीप्लाई वगैरह नहीं कर रहे हैं तो कोई पोलैरिटी का चेंज होना नहीं होगा। तो ये एट इस तरफ जाएगा तो यहाँ पे बनेगा ये एट और यहाँ पे बचेगा एक्स माइनस थ्री, बराबर है। तो मल्टीप्लाई कर दो, अब नीचे तो कोई नहीं रहा तो ये फाइव एक्स अंदर घुस जाएगा तो ये बचेगा फाइव एक्स प्लस ये फाइव थ्री ज़ा कितना हो जाएगा फिफ्टीन, बराबर है। और ये लेस देन और इक्वल टू एट एक्स का हो जाएगा एट एक्स और ये एट थ्री ज़ा कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर, बराबर है। तो बस हमें सिर्फ एक्स एक्स को निकालना है, तो जिस तरफ पॉजिटिव एक्स रहेगा उस तरफ उसको लेके जाओ तो ये ज़्यादा कंफर्ट होता है। अब बड़ी वैल्यू इसकी एक्स की इस तरफ है तो हम ये फाइव एक्स को इस तरफ माइनस करेंगे, क्योंकि वो बड़ी वैल्यू के मतलब लार्जर नंबर में से माइनस होगा तो कोई दिक्कत नहीं आएगी हमें वहाँ पे। हम इसको एट एक्स को भी इधर ला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन थोड़ा कॉम्प्लिकेशन बढ़ जाता है। तो माइनस नंबर आएगा तो थोड़ा और दिक्कत आएगी, तो हम बड़े नंबर की तरफ लेके जाएंगे कभी भी, क्योंकि उसमें हमें प्रॉफिट होता है। तो हम क्या करेंगे, हम ये नंबर्स को शिफ्ट करते हैं अभी x को x की तरफ और ये 24 को फिर इसकी तरफ शिफ्ट कर देंगे और ये x को इसकी तरफ शिफ्ट कर देंगे, तो क्या मिलेगा हमें। तो देखो, तो यहाँ पे जो 15 था और ये 24 था, तो यहाँ पे ये 15 एज इट इज़ था, ये 24 यहाँ पे होके ये प्लस हो जाएगा, बराबर है, 24 था ये, हाँ, और ये लेस देन ये एट एक्स यहाँ पे प्लस था और ये इस तरफ आके ये फाइव एक्स माइनस हो जाएगा, समझ गए। मैंने 24 इस तरफ प्लस कर दिए और ये फाइव एक्स उस तरफ माइनस कर दिए, सब एक्स एक्स एक तरफ आ गए और सब नंबर्स एक तरफ आ गए। तो 15 प्लस 24 इसका आंसर क्या मिलेगा हमें, 15 प्लस 24 ये हो जाएगा, ये मिलेगा 39, clear, less than eight x minus five x, इसका आंसर मिलेगा थ्री एक्स, क्लियर। तो चलो अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो हमें एक्स की वैल्यू चाहिए, तो हम ये थ्री को इधर डिवाइड कर देंगे। अब ये थ्री माइनस नहीं है तो कोई चेंज नहीं होगा, तो यहाँ पे मिलेगा thirty nine divided by three is equal to, is equal to क्या मिलना चाहिए हमें, ओके। सो हमें आंसर क्या मिला, देखो हमें मिला थर्टी नाइन Thirty nine divided by three is less than और इज इक्वल टू, मतलब लेस देन, अ, मिलेगा यहाँ पे एक्स, बराबर है। वो थ्री इस तरफ शिफ्ट कर दिया तो ये थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो हमें आंसर मिला thirteen is less than x, बराबर है। ये हमें आंसर मिला। अब ये फाइनल आंसर हो गया हमारा। अब इसको रियल सेट में कैसे लिखेंगे, तो सॉल्यूशन सेट कैसे लिखेंगे, ये करली ब्रैकेट के अंदर x that is x belongs to real number and, and क्या होना चाहिए, ये कंडीशन आप यहाँ पे लिख दो, thirteen is less than x, बस करली ब्रैकेट खत्म। तो ये सबसे सिंपल वही तरीका है। तो ये हो गया हमारा सॉल्यूशन सेट। तो इस तरह से हमें क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, बस ठीक से उनको टैकल करना है। क्लियर। चलो क्वेश्चन नंबर एट की तरफ चलते हैं। इस क्वेश्चन को देखो, ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, find the smallest value of x, मतलब एक्स की ऐसी छोटी वैल्यू निकालनी है और एक्स क्या होना चाहिए, इंटीजर होना चाहिए। मतलब हमें पॉइंट ऐसे फ्रैक्शन नंबर नहीं चलेंगे, नंबर लाइन पे नंबर चलेंगे लेकिन फ्रैक्शन नहीं चलेंगे। नंबर लाइन पे नंबर मतलब क्या, ऐसे जीरो वन टू या माइनस वन माइनस टू इस तरह के चलेंगे, ऐसे थ्री, लेकिन ऐसे one point two, three point four, four by three इस तरह के फ्रैक्शन नंबर, डेसिमल नंबर ये नहीं चलेंगे। इंटीजर में ये कैलकुलेट नहीं होते हैं, इंटीजर में सिर्फ नंबर लाइन के नंबर कैलकुलेट होते हैं, तो वो चलेंगे, बाकी के नहीं चलेंगे। तो चलो हम पहले इसको सिंप्लीफाई करेंगे, इसका सोल्यूशन निकालेंगे। तो इसको पहले छुड़ाओ, क्लियर। तो कैसे छुटेगा ये, तो देखो यहाँ पे क्या है, ये five minus two x is less than five and one half minus five by three x, clear. तो ये जो मिक्स फ्रैक्शन दिया है हमें, ये मिक्स फ्रैक्शन को हम पहले सॉल्व कर लेते हैं। ये मिक्स फ्रैक्शन किस में कन्वर्ट हो जाएगा, ये, ये जो फाइव एंड वन हाफ होता है ये टू से इसको मल्टीप्लाई होता है और ये प्लस होता है और डिनोमिनेटर कॉमन, तो फाइव टू द टेन प्लस वन इलेवन, तो यहाँ पे आएगा eleven by two, clear. So ये इलेवन बाई टू मिल गया हमें। अब हमें क्या करना है, एक्स की वैल्यूज़ को और इसको एक तरफ लाना है। अब देखो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, ये डिनोमिनेटर जो है ना इनको हटाना पड़ेगा पहले। अगर ये डिनोमिनेटर रहेंगे तो दिक्कत क्रिएट करेंगे। तो हम क्या करते हैं, मैंने लीनियर इक्वेशन में आपको एक चीज़ बताई होगी, जो भी ये नीचे के जो नंबर्स रहते हैं ना उनको मल्टीप्लाई कर दो आप। तो ये यहाँ पे कौन रहेगा वन, यहाँ पे कौन रहेगा वन, तो इनको नहीं भी लिया तो भी चलेगा, कंसिडर नहीं हो गया वो, लेकिन मान लिया जाता है कि वन होते हैं वहाँ पे। तो यहाँ पे बचा टू, ये थ्री, तो टू इंटू थ्री करेंगे तो बचेगा, मिलेगा सिक्स। तो इसको बोलते हैं एलसीएम निकालना, मतलब ये एलसीएम की जैसे प्रोसीजर होता है। तो अगर हम ये एलसीएम से मल्टीप्लाई करेंगे दोनों तरफ तो वो नीचे के डिनोमिनेटर कैंसिल हो जाते हैं। हमने लीनियर इक्वेशन में ये देखा होगा। तो हमें क्या करना है, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन करके दोनों तरफ, मतलब ये साइन के दोनों तरफ आपको मल्टीप्लाई कर देना है हर एक चीज़ को, बस उतना ही करना है। तो क्या हो जाएगा, देखो सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो हम लिखेंगे यहाँ पे multiply, multiply both side by सिक्स, तो सिक्स से मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, देखो ये, ये फाइव, ये फाइव इंटू ये सिक्स हो जाएगा, बराबर, माइनस ये टू एक्स इंटू ये सिक्स हो जाएगा, लेस देन और इक्वल टू ये eleven by two into six हो जाएगा, और ये minus five by three x into ये सिक्स हो जाएगा। क्लियर? सो इस तरह से ये पूरी कंडीशन बनेगी। तो हमें क्या मिला आंसर, तो हमें देखो ये फाइव को सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे तो फाइव सिक्स ज़ा थर्टी हो जाएगा, माइनस ये टू से टू से सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेल्व एक्स बनेगा, और ये लेस देन यहाँ पे था इलेवन बाई टू, तो ये जो आप देखो वहाँ पे क्या आया था eleven by two into six था, बराबर है, तो ये टू थ्री ज़ा सिक्स हो जाएगा, तो ये इलेवन थ्री ज़ा थर्टी थ्री, तो यहाँ पे बचेंगे थर्टी थ्री। क्लियर? और ये माइनस, और जो इस तरफ का जो था, मतलब ये जो लास्ट वाला जो क्वेश्चन था, लास्ट में क्या था, यहाँ पे था five upon three x into six था, बराबर है, तो ये थ्री इंटू ये कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे टू बचेंगे, फाइव टू ज़ा टेन, तो इसका आंसर आना चाहिए टेन एक्स, तो हम वो यहाँ पे लिख देंगे। क्लियर है? तो क्या आना चाहिए वहाँ पे, टेन एक्स आंसर आना चाहिए, तो डिनोमीटर में आएगा टेन एक्स, तो यहाँ पे बचेगा टेन एक्स। हम अगर हमने सिक्स से मल्टीप्लाई किया, जो ये नीचे का टू था और ये थ्री था वो उसके साथ कैंसिल हो जाएगा, तो हमें सिर्फ इतना ही मिलेगा। क्लियर? तो चलो आगे चलते हैं। अब हमें, अब ये इस तरह के क्वेश्चन हमने पहले भी देख चुके हैं। एक्स की वैल्यू को हम एक तरफ लेके आएंगे, तो ये माइनस ट्वेल्व को इस तरफ लेके जाओ तो ये प्लस ट्वेल्व हो जाएगा, नहीं तो इसको इस तरफ लेके आओ कि मतलब कोई भी नंबर किस तरफ भी भेज सकते हो आप, सिर्फ ध्यान में रखना कि अगर माइनस को मल्टीप्लाई अगर डिवाइड करेंगे तो गड़बड़ हो जाएगी, लेकिन प्लस माइनस में कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, ये ट्वेल्व एक्स को इस तरफ शिफ्ट कर लेते हैं और ये थर्टी, थर्टी थ्री को इस तरफ शिफ्ट कर लेते हैं, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे बनेगा ये thirty minus thirty three less than minus ten x तो वैसे को वैसे रहेगा, और ये प्लस ट्वेल्व एक्स हो जाएगा। क्लियर? तो ये माइनस, माइनस थ्री यहाँ पे आंसर आएगा, थर्टी माइनस थर्टी थ्री ये माइनस थ्री हो जाता है, और ये लेस देन, और ये minus ten x plus twelve x, तो इसका आंसर हो जाएगा टू एक्स। क्लियर? तो अभी हमें एक्स चाहिए तो हम ये टू को इधर डिवाइड कर देंगे, तो हमें मिलेगा minus three by two is less than x, बराबर है। तो इसका आंसर आएगा minus one point five less than x. Clear? तो हमें क्या सोल्यूशन मिला, एक्स की value one minus one point five से बड़ी होनी चाहिए। क्लियर? समझ गए? एक्स की value minus one point five से क्या होनी चाहिए, बड़ी होनी चाहिए, बराबर है। तो अब यहाँ पे ठीक से देखो, इन्होंने बोला है इंटीजर, और ये क्या मिला आपको, डेसिमल नंबर मिला। तो सबसे छोटा वाला इंटीजर क्या होगा, उन्होंने इंटीजर बोला है तो इंटीजर को इंटीजर के जैसा समझना, ये डेसिमल नंबर हो गया, हमें इंटीजर, तो एक्स की value one point minus five से बड़ी, मतलब आप नंबर लाइन निकालो, यहाँ पे ज़ीरो होगा, मतलब नंबर लाइन को अगर ठीक से देखा आपने तो ये नंबर लाइन होगी समझो, यहाँ पे ये टू होगा, यहाँ पे वन होगा, यहाँ पे मतलब ये minus one minus two, clear.
ज़ीरो, इस तरह से। अब ये जो बात कर रहे हैं, ये, ये जो बात कर रहे हैं यहाँ पे, ये बात किसकी कर रहे हैं यहाँ पे, समझो ये वन है, माइनस वन है, तो ये बीच में माइनस वन पॉइंट फाइव है यहाँ पे, टू और माइनस टू और माइनस वन के बीच में। तो हमें इंटीजर पूछ रहा है, तो इंटीजर तो ये माइनस वन पॉइंट फाइव नहीं आ सकता, तो इससे बड़ा वाला, मतलब ये क्या बोल रहा है, एक्स की वैल्यू इससे बड़ी होनी चाहिए, तो मतलब वो इस तरफ आएगी, बड़ी वाली वैल्यूज राइट की तरफ चलती है, बराबर है। तो सबसे पहला वाला इंटीजर कौन मिलेगा इसको, माइनस वन मिलेगा, क्लियर। सो सबसे पहला वाला, सबसे छोटा वाला और इससे बड़े वाले फिर चलेंगे, जो जीरो भी रहेगा, वन भी रहेगा, टू भी रहेगा, तो ये सारे के सारे सोल्यूशन सेट आने वाले हैं, क्लियर। लेकिन सबसे छोटा वाला जो होगा वो होगा minus one, minus one point five consider नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये डेसिमल नंबर है, हमें बोला गया है इंटीजर, क्लियर। सो सबसे छोटा वाला इंटीजर होगा माइनस वन। चलो आगे चलते हैं। Find the largest value of x for which x belongs to whole number. अब लार्जेस्ट वैल्यू की बात कर रहे हैं, तो लार्जेस्ट का मतलब क्या, सबसे बड़ी वाली वैल्यू ढूंढनी है हमें इसमें। तो सबसे बड़ी वाली देखो, अब पहले इसको सॉल्व कर लो आप। तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे, देखो ये क्या है, ये है two x, two x minus one in bracket is less than और equal to nine minus x. तो इसको पहले सॉल्व कर लो, ये ब्रैकेट के अंदर डालो तो ये बनेगा two x minus two is less than और जो is equal to nine minus x. तो एक्स एक्स को एक तरफ ला देंगे और ये टू को इस तरफ शिफ्ट कर देंगे, तो ये एक्स को इस तरफ लाओ और ये टू को इस तरफ, तो क्या मिलेगा हमें आंसर। आंसर बहुत सिंपल है, देखो ये टू एक्स, ये माइनस एक्स का प्लस एक्स हो जाएगा और ये लेस देन और इक्वल टू नाइन का ये प्लस टू माइनस टू उधर प्लस टू हो गया, बराबर है। ये तो बहुत अभी डेली प्रोसेस हो गया हमारा। तो ये टू एक्स प्लस एक्स कितना हो जाएगा, थ्री एक्स हो जाएगा। Three x is less than और equal to nine plus two कितना होता है, नाइन प्लस टू होता है इलेवन। तो हमें एक्स की वैल्यू मिलेगी, एक्स की वैल्यू मिलेगी एक्स की, ये थ्री इधर डिवाइड हो जाएगा तो एक्स की वैल्यू मिलेगी x is less than और इक्वल टू इलेवन बाय थ्री। तो उसका आंसर आता है इलेवन बाय थ्री को अगर हम डिवाइड करेंगे तो उसका आंसर आएगा ये। तो हमें कंडीशन मिली x is less than और is equal to three point six seven, बराबर है। तो ये भी डेसिमल नंबर आया। हमें बोल के रखा है कि एक्स कैसे होना चाहिए, होल नंबर होना चाहिए। तो होल नंबर एक्स जो है इससे छोटा वाला, तो आप नंबर लाइन पे निकालो इसको, देखो यहाँ पे ये, यहाँ पे ये फोर होगा, यहाँ पे थ्री होगा, यहाँ पे टू होगा, यहाँ पे वन होगा और यहाँ पे ज़ीरो होगा। तो ये सारे के सारे होल नंबर है इस तरह से, बराबर है। ये जो नंबर की बात कर रहे हैं हम वो थ्री पॉइंट सिक्स सेवन, तो इन दोनों के बीच में यहाँ पे कहीं पे तो भी आएगा वो, क्लियर। थ्री और फोर के बीच में, तो यहाँ पे नंबर आया समझो वो three point six seven, clear. इस नंबर से हमारा एक्स कैसे होना चाहिए, इक्वल नहीं तो छोटा। अब ये बोल रहे हैं कि होल नंबर, तो होल नंबर तो ये आने से रहा, ये तो डेसिमल नंबर है, तो इससे पहले वाला होल नंबर, इससे छोटा वाला, तो होल नंबर कौन आएगा, ये थ्री आएगा, बराबर है, टू भी आएगा, वन भी आएगा और जीरो भी आएगा।
तो ये सारे के सारे आने चाहिए कंडीशन के हिसाब से, मतलब इस नंबर से छोटे वाले होल नंबर ये तीनों हैं। अब इन्होंने पूछा है सबसे लार्जेस्ट वाला, तो सबसे लार्जेस्ट कौन आएगा? थ्री। तो हमारा सबसे लार्जेस्ट एक्स हो गया थ्री। अगर सबसे छोटा पूछते थे तो जीरो आता था। क्लियर? सो इस तरह से हमें ठीक से दिमाग लगाना पड़ेगा, वो सॉल्यूशन कहाँ पे आ रहा है, होल नंबर है, नेचुरल नंबर है या रियल नंबर है, तो किसके बारे में बात चल रही है, उसके रिगार्डिंग हमें सोचना पड़ता है। क्लियर? सो इस तरह के ये जो क्वेश्चंस होते हैं, सो इस तरह से क्वेश्चंस रहेंगे। आपको बाकी के क्वेश्चंस तो मतलब होमवर्क में मिल जाएंगे। तो हम अगले एक्सरसाइज में अगला पार्ट को कवर करेंगे। क्लियर? और जो अगले नंबर लाइन की तरफ चलेंगे। फिलहाल के लिए हम यहाँ पे रुक जाते हैं। आपको सिर्फ ये समझना चाहिए कि हम कैसे सॉल्व कर रहे हैं इसको, कैसे छोटी-छोटी चीज़ों की तरफ ध्यान दे रहे हैं और उनको कैसे उसका मीनिंग निकाल के उसके सॉल्यूशंस को कैसे नंबर लाइन पे ड्रॉ करके कैसे लार्जेस्ट और स्मॉलेस्ट वैल्यू को समझ रहे हैं। क्लियर? तो इसको अगर नहीं समझा होगा तो फिर से देखिए, ये थोड़ा कॉन्सेप्चुअल चैप्टर है तो कॉन्सेप्ट ज़्यादा होने की वजह से डिफिकल्ट लेवल बढ़ जाती है इसकी, लेकिन अगर एक बार समझ में आ जाए तो कोई दिक्कत नहीं होती। तो आप दोबारा इसको वीडियो को देख लेंगे तो आपको अंडरस्टैंडिंग से मतलब अच्छा अंडरस्टैंड होगा, अंडरस्टैंडिंग लेवल बढ़ जाएगी आपकी। तो एक दो बार तीन बार रिपीट मारो वीडियो, मतलब लगाए वीडियो को, तो आपका अंडरस्टैंडिंग लेवल अच्छे से बन पाएगा इसमें।